Hello students, welcome back on your YouTube channel yashgun learning. Students, आज हम करेंगे क्लास फिफ्थ का lesson number 8, a genie whom no one liked. A genie, एक जीनी, हुम जिसे नो वन लाइक्ड पसंद नहीं करता, कोई भी पसंद नहीं करता। Okay? इस स्टोरी में एक ऐसे जीनी की बात की जा रही है जिसे कोई भी पसंद नहीं करता। उसको पसंद ना करने का रीजन क्या है तो पढ़ेंगे वो स्टोरी में। Okay students, have you heard the story of genie and the magic lamp और चिराग का जिन? हैव यू हियर्ड, क्या आपने सुनी है द स्टोरी, कहानी ऑफ जीनी, जीनी की, एंड द मैजिक लैम्प और चिराग का जिन, मैजिक लैम्प जीनी की या फिर चिराग के जिन की स्टोरी आपने सुनी है। डू यू नो, क्या आप जानते हैं, how the genie came out of the lamp, कि जीनी जो है वो लैंप से कैसे बाहर आता है, कैसे बाहर आ सकता है वो। जीनी ऑफ द लैंप, जो लैंप का जीनी है, इज नोन, जाना जाता है, टू फुलफिल, इच्छा पूरी करने के लिए, ठीक है, टू फुलफिल द विशेष, इच्छाएं पूरी करने के लिए, ऑफ पीपल, लोगों की। ओके, आपको पता ही है जब जीनी को रब किया जाता है चिराग को, तो एक जीनी निकलकर उसमें से बाहर आता है चिराग में से, और वो बोलता है कि आपकी क्या इच्छा है मेरे मालिक, आप, अ, मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ। इस तरह की कुछ वर्डिंग वो बोलता है। Can a genie be ever unhappy, क्या कोई जीनी भी अनहैप्पी हो सकता है? तो चलिए स्टूडेंट्स पढ़ेंगे इस स्टोरी में, आपकी इन सभी क्वेश्चन के आंसर आपको इस स्टोरी में मिलेंगे। बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है, थोड़ा ध्यान से सुनिएगा। Okay, let's read the story. लेकिन वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। साथ में बेल आइकन प्रेस कीजिए। इसका बेनिफिट आपको ये होगा कि जैसे ही मैं न्यू वीडियो अपलोड करती हूँ तो सबसे पहले आपको इसका नोटिफिकेशन मिलेगा। ओके, तो चलिए करते हैं start. Once upon a time, एक बार एक समय की बात है, देयर वाज अ जीनी, एक जीनी था। But this particular genie was famous for spoiling things up. लेकिन जो पर्टिकुलर जीनी था, जो खास जीनी था, वो क्या था? वाज फेमस, फेमस था, प्रसिद्ध था। किस लिए? फॉर स्पॉइलिंग थिंग्स अप, चीजों को स्पॉइल करने में, वो चीजों को स्पॉइल कर देता था। वो कैसे? Whenever someone rub the magic lamp, whenever जब कभी भी, समवन कोई भी, रब द मैजिक लैम्प, उस मैजिक लैम्प को रब करता था, इट मीन्स रगड़ता था। He would come out and say, he would come out, उस लैम्प से बाहर आता और कहता, what is your wish, आपकी क्या इच्छा है। Then a great cloud of smoke would appear, उसके बाद क्या होता कि एक स्मोक का बड़ा सा बादल दिखाई देता।
Hundreds of things would fly through the air. Hundred of things, सैकड़ों चीजें, वुड फ्लाई उड़ती हुई, थ्रू द एयर हवा में उड़ती हुई सैकड़ों चीजें वहाँ आ जाती। व्हेन समबडी वांटेड समथिंग, जब कोई भी, देखो व्हेन जब, समबडी कोई भी, वांटेड चाहता था, समथिंग कुछ भी, ठीक है, जब भी कोई कुछ चाहता था तो जो थिंग्स थी वो हवा में उड़ती हुई एक डस्ट की तरह उड़ती हुई वहाँ आ जाती। He would bring it covered in so much dust, और he would bring it, और वो उन सभी चीज़ों को लेके आता, कवर्ड ढका हुआ, मतलब बिल्कुल तरह, पूरी तरह से भरा हुआ, इन सो मच डस्ट बहुत ज़्यादा धूल में। तो जो चीज़ें आती थी वो धूल से बहुत बुरी तरह से कवर होती थी, बहुत ज़्यादा उन पर धूल, अ, लगी होती थी। That nobody wanted to even touch it, तो इसीलिए कोई भी, नोबडी मतलब कोई भी, वांटेड चाहता था, टू इवन टच इट इसको टच करना, तो कोई भी उन चीज़ों को टच करना नहीं चाहता था। So silly were his mistake that no one liked the magic lamp. So silly, इसकी इस मूर्खतापूर्ण, जो मूर्खतापूर्ण जो उनकी उसकी आदत थी, सिली मतलब मूर्खतापूर्ण, वर हिज मिस्टेक, जो गलती उसने की थी मूर्खतापूर्ण, that no one like that magic lamp, उसकी इस वजह से कोई भी, उसकी इस मिस्टेक की वजह से कोई भी उस मैजिक लैम्प को पसंद नहीं करता था। So the genie didn't come out for years, इसी वजह से जीनी कई सालों से बाहर नहीं आया। One day a lonely boy named Pankaj, एक दिन क्या होता है, एक अकेला लड़का होता है जिसका नाम पंकज होता है, फाउंड द लैम्प, उसे वो लैम्प मिलता है। He heard the sad cries of the genie, he heard उसने सुना, द सैड क्राइज एक उदासी भरी चिल्लाने की आवाज, ऑफ द जीनी, जीनी की, ठीक है? तो उसे एक दिन, उसे जीनी की उदासी पूर्ण चिल्लाने की आवाज आती है। So he decided to try to become his friend. So he decided, इसलिए वह डिसाइड करता है, to try to become his friend, उसका दोस्त बनने की, ठीक है, वह फैसला करता है कि वह उसके फ्रेंड बनने की कोशिश करेगा, ट्राई करेगा। The wish he asked to be granted was to be able to enter and leave the lamp. अब उस पंकज ने, उस लड़के ने ये इच्छा रखी कि उसे उस लैंप के अंदर आने दिया जाए एंड उस लैंप के अंदर रहने दिया जाए, ठीक है। तो उसने उस लैंप में अंदर आने की और उसमें रहने की इच्छा प्रकट की। The genie was happy to grant this wish. अब जीनी जो था इसकी इस इच्छा को पूरा करके काफी खुश था। As soon as Pankaj entered the lamp, as soon as जैसे ही पंकज एंटर्ड, एंटर मतलब प्रवेश किया, द लैम्प, लैंप में, जैसे ही पंकज ने लैंप में एंटर किया, he could see what the genie's genie's problem was. तो वो अच्छे से देख सका कि जीनी की वास्तव में प्रॉब्लम क्या थी, समस्या क्या थी। It was not that he was a bad genie, वास्तव में वो एक बैड जीनी नहीं था। It was just that he was untidy. उसकी समस्या क्या थी कि वो जो उसका जो लैंप था वो थोड़ा अनटाइडी था, मतलब व्यवस्थित नहीं था। In the lamp everything was thrown all over the places. In the lamp, lamp के अंदर एवरीथिंग मतलब सब कुछ वाज थ्रोन फैले, फैली हुई थी, फेंकी हुई थी, ऑल ओवर द प्लेस, हर एक जगह पर जितनी भी चीजें थी वो सभी प्लेस में इधर उधर बिखरी हुई थी, फैली हुई थी। Whether it is to be jewellery, चाहे वो ज्वेलरी है, चाहे बुक्स हैं, चाहे बोट्स थी, चाहे कैमल्स, जो कुछ भी था सब कुछ इधर उधर बिखरा हुआ था, उसने इधर उधर फेंक रखा था। इट वॉज क्लियर, अब ये बात तो क्लियर थी कि that the place had not been cleaned for years, कि जो वो जगह थी वो काफ़ी सालों से साफ नहीं की, नहीं की गई थी। Pick up anything and a cloud of dust would fly up. उसने कहा कि कोई चीज, इसमें से कोई चीज उठाओ, तो ये बात कहते ही उसके चारों तरफ जो क्लाउड था डस्ट का वो उड़ने लगा। उसमें क्लाउड, डस्ट के क्लाउड्स में सभी चीजें उड़ने लगी। पंकज वाज सरप्राइज्ड, पंकज बहुत ही हैरान हुआ। द जीनी फेल्ट अशेम्ड, अब जब पंकज इतना हैरान हुआ तो जीनी को काफी शर्म आई, वो शर्मिंदा हुआ एंड अपोलाइज्ड, और उसने उससे क्षमा मांगी। He said that a genie's job was very important. उसने उससे कहा कि जीनी की जो जॉब है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। And he had no time for cleaning, अब और उसके पास इस लैब को साफ करने के, के लिए टाइम ही नहीं होता था। But Pankaj remembered his mother's advice. But Pankaj remembered, लेकिन पंकज को रिमेंबर्ड मीन्स याद आई, हिज मदर्स एडवाइस, अपनी मदर की सलाह, एडवाइस मीन्स सलाह। तो लेकिन जो पंकज था उसे अपनी मदर की सलाह याद आई। ही टोल्ड द जीनी, उसने जीनी को कहा दैट इट वॉज इम्पोर्टेंट, कि ये बात जरूरी है, to keep all his things in order, कहते हैं कि अपनी सभी चीज़ों को उचित जगह पर रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। And so they decided to give the place a good clean, और फिर उन्होंने डिसाइड किया कि वो इस प्लेस को बिल्कुल अच्छे से क्लीन करेंगे। It took them quite a few days, और इस, ऐसा करने में उन्हें कुछ दिन लगे। व्हेन दे फिनिश, जब उन्होंने ये सब काम फिनिश कर दिया, एवरीथिंग वाज ग्लीमिंग, सब कुछ वहां चमक रहा था, and in its correct place, और सब कुछ अपनी करेक्ट प्लेस पर था, अपनी उचित जगह पर था। Now it was very easy to find whatever gifts was asked for. अब जो था, now it was very easy, अब बहुत ही ईजी था टू फाइंड, खोजना क्या, whatever gift was asked for, और जिस जिस गिफ्ट के लिए डिमांड की जाती, जो गिफ्ट लाने के लिए कहा जाता, उसको खोज पाना बहुत ईजी था। And to get it without breaking anything, और उसको बिल्कुल ईजी हासिल करना ताकि कोई चीज़ भी ना टूटे, ठीक है, बिना कोई चीज़ तोड़े और बहुत ही ईजीली वो गिफ्ट ढूंढना काफ़ी ईजी रह गया। And so the genie began to be respected and liked once more. अब क्या था कि जो इस रीज़न से जो जिनी था, genie began to be respected, अब जिनी की फिर से रिस्पेक्ट की जाने लगी, सभी उसे, सभी उसकी रिस्पेक्ट करते थे और सभी के द्वारा उसको पसंद किया जाने लगा। He learned that nothing great can be achieved without order and cleanliness in all the things. अब उसने सीखा कि बिना किसी ऑर्डर के और साफ सफाई के, इन चीज़ों जो सभी चीज़ें जो थी उनकी साफ सफाई के और उनको ऑर्डर में रखे बिना कुछ भी उपलब्धियां हैं वो हासिल नहीं की जा सकती। तो स्टूडेंट्स, ये हुआ आपका इस लेसन का हिंदी ट्रांसलेशन। आई होप आपको इसका हिंदी ट्रांसलेशन अच्छे से क्लियर हुआ होगा। तो स्टूडेंट्स, इस लेसन से हमें क्या सीख मिलती है कि हमें अपनी सभी चीज़ें प्रॉपर प्लेस पे रखनी चाहिए। अगर आप सभी चीज़ें प्रॉपर प्लेस पे रखोगे तो उनको एक तो ढूंढना ईजी होगा, दूसरा घर भी आपका काफ़ी सुंदर लगेगा। अगर आपका घर अच्छा लगेगा तो सभी आपको पसंद करेंगे। ओके, तो स्टूडेंट्स, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में इस लेसन की एक्सरसाइज के साथ। Thank you.